Hello and welcome to the studio traders. Maruti को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। इसके अंदर देखिए अप साइड में ये ग्रीन कलर की लाइन आपको दिख रही होगी, इससे पूरी चलिए रेंज को मार्क कर देते हैं। ये देखिए इस रेंज में ऐसा क्या खास है, प्राइस देखेंगे हम लोग कि इस एक लेवल से बार बार नीचे की तरफ गिरा, यहाँ से भी अगेन यहाँ से देखिए दूसरी बार, और आज के दिन भी प्राइस यहीं से नीचे की तरफ गिरा। अभी यहाँ से इन लेवल्स को हम डिलीट करके वापस देखिए हायर टाइम फ्रेम पर चलते हैं, बिकॉज इस रेंज को हम डिलीट करेंगे यहाँ से और अभी हायर टाइम फ्रेम पर चलेंगे और इस ग्रीन वाली लाइन को हमने रहने दिया है। देखिए आज से एग्जैक्ट थ्री डेज बैक की एक कैंडल का जस्ट हमने हाई मार्क किया हुआ है। अभी यहाँ पर वॉल्यूम्स को ऑन करेंगे एंड वॉल्यूम्स को ओके देखिए थर्ड वाली volume को हमने ऑन किया है यहाँ पर। यहाँ कुछ समय पहले लगभग वन ईयर पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था। जस्ट देखिए इस थर्ड वाली कैंडल को एक बिल्कुल डाउन साइड की तरफ वॉल्यूम्स भी गिर रही हैं और प्राइस भी नीचे की तरफ गिर रही है, नीचे नीचे नीचे, मतलब लगातार तीन वॉल्यूम्स ऐसी हैं जो लगातार अपना जो वेट है वो कम करती चली जा रही हैं। चैनल पर चलता हूँ और एक वीडियो ओपन करते हैं। यहाँ से लोग यूट्यूब पर जाएंगे और यहाँ पर सिंपल लिखेंगे falling rose, falling rose S S volume, channel का नाम आप डाल दीजिएगा, यूट्यूब के ऊपर सर्च कीजिएगा इसको। ओके एंटर करेंगे, सबसे टॉप पर एक वीडियो आएगा, one day five minute falling rose price action trading strategy, you can find a perfect entry by this system. इस वीडियो को जाकर के देखिएगा आज के स्टॉक हमने कैसे ट्रेड किया और किस सिस्टम किस मेथड के थ्रू ट्रेड किया है, एक एक आंसर आपको इसके अंदर मिलेगा। इस volume का यूज़ हम कैसे करेंगे बहुत अच्छी तरह से हमने आपको यहाँ पर समझाया है। तो एक क्विक एनालिसिस वीडियो ये आज का होगा जब हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हमने स्टेट को एनालाइज किया है, क्या एंट्री, स्टॉप लॉस, टारगेट वगैरह क्या रहे हैं और स्टॉक सिलेक्शन के क्या प्रोसेस थे, क्या कंडीशंस थी हमारी। लोअर टाइम फ्रेम पर देखिए ये अपना एंट्री का एक रेंज थी जहां पर हमें अपनी एंट्री के कंफर्मेशंस मिले थे। नाइन फिफ्टीन की एक कैंडल थी हमारी, नाइन फिफ्टीन को थोड़ा सा जूम आउट करेंगे, एग्जैक्ट uh, इस नाइन फिफ्टीन के जस्ट लो पर हमने स्टॉप लॉस लगाया था और नाइन ट्वेंटी की कैंडल के हाई के ऊपर अपनी एंट्री रखी थी। ट्रेड बुक अपनी ओपन करेंगे यहाँ से, सो लॉगिन करते हैं फटाफट से, एस्प्रेसो ओके प्री लॉगिन है, ओके। एंड यहाँ पर सबसे पहले पोजीशन बुक ओपन करते हैं। ओवरऑल देखिए आज का हमारा जो प्रॉफिट है twelve thousand four hundred and seventy one rupees seventy five पैसे का प्रॉफिट है। रिफ्रेश करते हैं एक बार इसको एंड परफेक्ट ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड हमारा आज का प्रॉफिट है। एक डिसेंट सा प्रॉफिट रहा आज के पूरे दिन का। टेलीग्राम चैनल भी आप मेरा ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर सबसे पहले ऑर्डर बुक ओपन करेंगे। टेलीग्राम चैनल में बहुत सारे स्टॉक्स हमने आज लाइक दो, दो स्टॉक्स निफ्टी और बैंक निफ्टी के इन दोनों के लेवल्स हमने शेयर किए थे। यहाँ पर देखिए जो क्वांटिटीज़ हमारी हैं एक सौ पंद्रह क्वांटिटीज़ के साथ ही पूरा का पूरा ट्रेड एग्जीक्यूट किया था एंड स्टॉप लॉस एंट्री और जहाँ पर अपने प्रॉफिट्स बुक किए वो सारा का सारा ऑर्डर बुक हमारी सामने है। सो ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट रहा है एंड जो ट्रेड एनालिसिस एक तरह से रही है, एक काफ़ी अच्छा और एक स्मूथ ट्रेड हमारा रहा। पूरे दिन हमने मारुति को ट्रेड किया था, <laughs> हालांकि लास्ट में जब हम यहाँ से निकले हैं तो वन परसेंट के आसपास ये स्टॉक हमारा चल चुका था और चला ही है, बट ऐसा होता रहेगा। एंड चलते हैं अभी अपने एक स्टॉक के ऊपर। उस स्टॉक को, मारुति को एक एक करके एनालाइज करेंगे कैसी क्या एनालिसिस हमारी ओवरऑल इस स्टॉक के अंदर रही, कौन कौन से रीजंस थे इस स्टॉक को ट्रेड करने के और लोअर टाइम फ्रेम पर क्या प्राइस एक्शंस थे। वीडियो को शुरू करने से पहले इस स्ट्रेटजी के अंदर क्या है, एक क्विक रिव्यू उसका दे देते हैं हम आपको। देखिए बेसिकली होता क्या है कि प्राइस की जो वॉल्यूम्स हैं एक बेस पर, जो हमारी वॉल्यूम्स हैं कम, उससे कम और उससे कम, टोटल यहाँ पर होना क्या चाहिए कि थ्री वॉल्यूम्स को हम लोग बेसिकली काउंट करते हैं कि तीन वॉल्यूम्स ऐसी होंगी कि जो प्राइस के अंदर हम देख रहे हैं ये गिरते हुए क्रम में होनी चाहिए, ज़्यादा एक से कम दूसरी होगी और दूसरे से कम तीसरी वाली होगी। तो इस तरह से हम इन तीन वॉल्यूम्स को काउंट करते हैं। यहाँ पर प्राइजेस की क्या वैल्यू रहेगी और प्राइस को किस तरह से हम लोग मार्क करते हैं, प्राइस में कौन सी कैंडल को मार्क करना चाहिए, इस एक एक कैंडल के ऊपर जो डिस्कशन है हमने उस वीडियो के अंदर किया हुआ है। वीडियो का जो लिंक है वो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अगर डिस्क्रिप्शन से वीडियो ओपन करने में प्रॉब्लम होती है तो डायरेक्ट कैसे चैनल के ऊपर जाकर के आप वो वीडियो प्ले कर सकते हो, ये भी हमने आपको बता दिया है। तो अब आपकी ड्यूटी ये बनती है, अगर आप उस वीडियो को और डीपली समझना चाहते हो, देखना चाहते हो, सीखना चाहते हो तो वीडियो को ओपन करो, जो जो चीज़ें वहाँ पर हमने बताई हैं एक एक पॉइंट सही से समझो, सही से सीखने की कोशिश करो। अभी चलते हैं सीधे मारुति के ट्रेड के ऊपर। यहाँ पर सबसे पहले प्राइस के थ्रू समझते हैं हम लोग। देखिए हुआ क्या है कि प्राइस हमारा किसी एक लेवल से, लाइक के अप साइड की कोई एक रेंज है, एक लेवल है, प्राइस यहाँ से मेरा लगातार नीचे की दिशा तक गिरा। बड़ी से कैंडल के थ्रू चलते हैं, ये मान के चलेंगे कि प्राइस एक काफ़ी बड़े पीरियड से, काफ़ी लंबे समय से प्राइस अप से डाउन साइड की एक मोमेंटम दिखा रहा था। यहाँ पर देखने वाली चीज़ क्या है कि प्राइस डाउन साइड की तरफ ट्रेड कर रहा है। अब अगेन यहाँ से प्राइस के अंदर एक अप साइड के मोमेंटम्स मार्केट ने शो किए। देखिए जितना भी प्राइस नीचे की दिशा में चल रहा है हमें उससे मतलब नहीं है, हमें मतलब है कि प्राइस हमारा रन कहाँ से करके किस दिशा में गिरा है और जिस लेवल से ये गिरा, लाइक ये अपने एक इस वाले पॉइंट से गिरा, प्राइस नीचे की दिशा तक आया, अपने स्विंग को ब्रेक किया, अगेन प्राइस हमारा हमारे इस वाले लेवल तक पहुंच गया। अब यहाँ पर पहुंचने के बाद क्या हुआ है, क्योंकि हमें मालूम है कि लॉन्ग टर्म से हम देख रहे हैं इसको हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग हमारा ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। अब प्राइस जैसे ही हमारे इस लेवल तक पहुंचा, इसके अंदर वॉल्यूम्स गिरने लग गए। आप देखोगे प्राइस को सही से काउंट करोगे ना, प्रीवियस फाइव डेज वन वीक से ज़्यादा पीरियड से प्राइस लगातार नीचे की तरफ गिरता चला जा रहा है, लगातार गिर रहा है। यहाँ पर जब वॉल्यूम्स हैं कुछ इस तरह की बन रही हैं, एक दो तीन, <laughs> लगातार प्राइस हमारा गिर रहा है, चार और ये पाँच, इस तरह से volume गिरती चली जा रही है। आज जो हमने इसको पकड़ा, आज हमने जो वॉल्यूम्स को पकड़ा, तो हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारे एक लेवल से गिर तो रहा है, बट ये अगेन एंड अगेन हमारे अप साइड के लेवल को रिजेक्ट कर रहा है।
अप साइड के लेवल की रिस्पेक्ट कर रहा है और यहीं से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। देखिए यहाँ volume और प्राइस में थोड़ा सा मिसमैच है, इसको अंडरस्टैंड कीजिएगा। और प्राइस आज जो हमने देखा एग्जैक्ट सेम लेवल से रिजेक्ट होते हुए हमको हमारा ये प्राइस दिखाई दिया, सेम लेवल। हमने क्या किया, जस्ट हम इस एक पॉइंट को मॉनिटर कर रहे थे और पिछले करीब तीन दिन से लगातार हम इसको मॉनिटर कर रहे थे। आज हमने देखा कि प्राइस वापस हमारा हमारे उस लेवल पर आ गया, क्योंकि ट्रेड करने से पहले जिस तरह की कंफर्मेशन हमको चाहिए पिछले तीन दिन से हमें नहीं मिल रही थी। कल भी जब हम लाइव आए थे तो मारुति को साइड बाई साइड हम देख रहे थे, बट उसके अंदर कोई कंफर्मेशन हमको नहीं मिला। कल हम लाइव आए थे एंड रोज़ रोज़ हम लाइव नहीं आ सकते, इसको आप हमारी कमजोरी कहिए या फिर कैपेबल नहीं है हम रोज़ रोज़ लाइव आने को, बिकॉज हम खुद ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। हमारी ट्रेड जो कल के ट्रेड्स थे वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुए थे कल के दिन, तो हम लाइव अगर आते तो हम खुद ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। इसलिए हम लोगों ने ये डिसाइड किया है कि पर वीक मंडे के दिन हम कोशिश करेंगे, पर वीक वो मंडे आपका आएगा, हम मंडे को लाइव हैं और आप लोगों के साथ जितने भी आपके क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, आपके कुछ प्रॉब्लम्स हैं, तो लाइव आप लोगों के साथ बैठ करके और जितने भी स्टॉक्स या फिर निफ्टी या बैंक निफ्टी को कोई भी charts होते हैं उसको हम सोल्यूशन एक कर सकें या फिर आपके जितने भी क्वेश्चन हैं उनके आंसर्स दे सकें। तो कुल मिलाकर के मंडे का एक दिन, दिन हमने डिसाइड किया है जब हम लगातार उस पर लाइव आएंगे। लाइव आने के बाद में जो भी हो सकता है वहाँ पर अपना एनालिसिस के थ्रू, आपके क्वेश्चन आंसर्स के थ्रू सभी लोगों के साथ बैठ करके वहाँ से डिस्कशन करेंगे और पूरे दिन ये काम करेंगे। ओके, बट रोज़ लाइव नहीं आ सकते, इसके लिए सॉरी, सभी लोगों से सॉरी। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए प्राइस हमारा हमारे इस एक लेवल पर आया, जिस एक रेजिस्टेंस लेवल से प्राइस हमारा यहाँ से गिरा था उसी रेजिस्टेंस लेवल से हमने इसको ट्रेड किया आज के दिन। लगातार मेरी वॉल्यूम्स गिर रही थी, प्राइस हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल से टकरा टकरा कर बार बार गिर रहा था, इसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं थी, इस वजह से हमने इसको यहाँ से ट्रेड कर दिया। सिंपल सी चीज़ है, और डीप में देखना, फिर से हम बोल रहे हैं वीडियो ओपन करिएगा, देखिएगा बहुत सारी चीज़ें समझ। अब देखिए यहाँ पर जब हम बैक में जाते हैं वॉल्यूम्स की ज़रूरत ही नहीं, सिर्फ आप प्राइस को देखिए। जब आप बैक में जाओगे तो देखिए क्या यहाँ पर हमें कोई एक रेजिस्टेंस लेवल दिख रहा है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल, प्राइस जिस लेवल से गिरा था, है ना, कितनी स्पीड से डाउन साइड की तरफ फॉल हुआ था, और फिर से प्राइस हमारा अगेन उस लेवल पर ही है। ये किसने स्विंग बनाया, प्राइस अगेन मेरा उस लेवल पर, और यहाँ पर देख रहे हैं। अब काउंट करिए volume को, हमने क्या कहा था, पाँच दिन से लगातार इसकी वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं। ये वाली जो अपनी ग्रीन कैंडल बनी थी सेकंड ऑफ अगस्त की कैंडल है शायद, ये वाली, यहाँ से देखिए लगातार प्राइस हमारा नीचे की तरफ, नीचे की दिशा में गिर रहा है, एक दो तीन चार पाँच, है ना, ये वाली ग्रीन कैंडल। अब कल, कल के दिन हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, नहीं कंफर्मेशन नहीं थे, हम ट्रेड इसका एग्जीक्यूट नहीं कर पाए। बट आज के दिन देखिए क्या हुआ, प्राइस हमें एग्जैक्ट फिफ्थ ऑफ अगस्त की कैंडल के जस्ट हाई से मिला, इस हाई के पास से ही हमने इसको आज पकड़ा। अब फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जब आप आओगे तो देखिए यहाँ पर हुआ क्या है कि फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर ये ग्रीन वाली कैंडल याद है, डे टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस लेवल है, जहां से प्राइस हमारा एक दो तीन और चार, चौथा दिन है ना आज, आज भी उसी लेवल से गिरा। हमने क्या किया, जस्ट नाइन फिफ्टीन का लो मार्क कर लिया, क्योंकि यहाँ पर देखिए रिट्रेस नहीं हुआ प्राइस। हमें ट्रेड एग्जीक्यूट कहाँ पर करना था, नाइन फिफ्टीन के जस्ट लो पर। वॉल्यूम्स हमने देखा कि जो volume के कंफर्मेशन हैं ये हमें आज के दिन मिले, तो वॉल्यूम्स हमने देखे यहाँ पर किस तरह से कंपेयर किया जाता है, ये सब काफ़ी लंबा बड़ा टॉपिक हो जाएगा, तो इसको डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर देखिए volume के कंफर्मेशंस मिले, हमने जस्ट 915 के लो पर जैसे ही प्राइस निकला हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, बट प्राइस यहाँ पर नहीं आया और हमारी इस 920 की कैंडल की रेंज के अंदर ही प्राइस फंस करके रह गया, इसको ब्रेक नहीं कर पाया था ये। बट 915 के हाई पर भी ये नहीं किया, 920 की कैंडल के हाई तक भी नहीं किया, है ना। और 915 के जस्ट जैसे ही लो पर प्राइस आया हमने यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। इस एक जगह पर अपनी एंट्री के कंफर्मेशन ली और यहाँ से अपना ट्रेड स्टॉप लॉस जो लगाया जस्ट 920 की कैंडल के हम लोग हाई पर स्टॉप लॉस लगाने को थे, बट थोड़ा सा 10 या 15 पैसे का कुछ हमने यहाँ पर बफर दिया था। अब जब आप इसको जूम करके देखोगे ना तो देखिए यहाँ पर कुछ फर्क आपको दिखेगा। नौ बजकर बीस मिनट की कैंडल का हाई कितना है यहाँ पर देखिएगा, 920 की कैंडल का हाई कितना है मेरा 8947.90 और हमारा स्टॉप लॉस 8948.10, मतलब करीब 20 पैसे का बफर हमने दिया। ये अगर राउंड नंबर भी है, इसको समझ सकते हो कि राउंड नंबर की वजह से हमने थोड़ा सा बफर दिया, प्लस इलेवंथ ऑफ अगस्त की जो 920 की कैंडल इसको थोड़ा सा ऊपर में जाकर के हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। बफर देने के पीछे का रीज़न ये था कि प्राइस क्योंकि राउंड नंबर आता है तो राउंड नंबर से थोड़ा सा ऊपर जाकर के हमने अपना बफर दे दिया, थोड़ा सा हम सेफ हो गए। एक होता ना कि सेफ, बाकी स्टॉप लॉस जाना तो जा ही सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आप कहीं पर भी स्टॉप लॉस लगा और जाना तो चला ही जाएगा, but for a safe side यहाँ पर हमने 20 पैसे का थोड़ा सा <laughs> बफर दे दिया था। ये तो बात हुई हमारी एंट्री और स्टॉप लॉस की। स्टॉक को इसलिए हमने पिक किया था क्योंकि लगातार हम इसको देख रहे थे, लगातार हम इसको इतने दिन से ऑब्जर्व कर रहे थे कि प्राइस हमारा अगेन एंड अगेन प्राइस एक ही लेवल से नीचे की दिशा में गिर रहा है। हमने इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड किया हुआ था, जिस वजह से आज हमने इसको ट्रेड करने के लिए एनालाइज किया, आज हमने ट्रेड करने के लिए इसको देखा क्योंकि वॉल्यूम्स आए थे ना, वॉल्यूम्स जब आप देखोगे तो कल से ज़्यादा हमारी आज में वॉल्यूम्स आई हैं। जब हम कल से लेकर के आज तक इसकी volume को कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा वॉल्यूम्स हमको दिख गए। ये स्टॉक हमको हमारे लेवल पर मिला, सारी कंडीशंस को इसने फुलफिल किया और यहाँ पर हमने अपना जितना भी ट्रेड था वो सारा का सारा एग्जीक्यूट कर दिया। और हाँ, जो हमने बताया था कि यहाँ पर ट्रेड जब हम एग्जिट हो रहे थे तो यहाँ कहीं हमने अपनी एक एंट्री मारी थी, सॉरी एग्जिट मारी थी। जैसे हमने एग्जिट ली ना, इस वाली कैंडल पर एग्जिट एग्जिट कर दी थी और प्राइस एग्जैक्ट यहाँ से कितनी बड़ी बड़ी कैंडल बना करके नीचे की तरफ गिर गया। बहुत काफ़ी सात आठ हज़ार रुपये तक का प्रॉफिट इसके अंदर में और शो हो सकता था, बट कुछ नहीं, कोई बात नहीं। तो ओवरऑल ये अपनी प्राइस एनालिसिस थी आज की मारुति की। आई होप कि कुछ ना कुछ वीडियो से ज़रूर आपने सीखा होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि यूट्यूब पर हम हमेशा आते ही रहें या फिर यूट्यूब पर एक्टिव रहें। तो कोई भी छोटी छोटी चीज़ें, जैसे डे में हमें कोई भी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी होती है, स्टॉक्स हो गए या फिर उनके लेवल्स हो गए, कैसे क्या एक्टिविटी करनी है वहाँ पर, या खुद भी जो हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें तो उसमें जैसे एंट्री वगैरह ली या प्रॉफिट्स बुक किए तो वहाँ पर स्क्रीनशॉट हम शेयर कर देते हैं। तो टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो, काफ़ी कुछ हेल्प वहाँ पर हम कोशिश करते हैं अपने हैंड से आप लोगों की होती रहे। अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि कल। Thank you, good bye and we meet again.